C.A. बनने के बार, maximum C.A. students की तरह और बाकी जो students किसी और field में भी होते हैं, उनकी तरह, मैंने भी सबसे पहले job के लिए apply किया, मैंने एक company में 3 months तक job करी, और वो मेरी dream job में से एक job थी, जो मुझे मिली, बट 3 months बाद मैंने उसको छोड दिया, आजकी वीडियो में मैं ये discuss न थीक है अगर आप कहेंगे तो कमेंट करना आई विल ट्राइए कि उसको और अच्छे तरीके से एक बार आपको दुबारा सारी information शेर करूं कि एक हाई पैकेज जॉब को क्यों मैंने कुट किया था बट आज मेरा परपस है यह डिसकस करना कि कैसे मैंने अपनी जो ड्रीम जॉब थी उसको बहुत शॉट टाइम में बहुत इसली एचीव किया और क्या-क्या मेरी स्ट्रेटेजिस रही थी इन स्ट्रेटेजिस को फॉलो करके आप भी अपनी जो भी आप ड्रीम जॉब है यह जिस तरह की कंपनी में फर्म में आप वर्क करना चाहते हैं आप भी बहुत आराम से वहाँ पे अपलाई कर सकते हैं जब जॉब अपलाई करना मैंने स्टार्ट किया तो मैंने एक बात नोट कि जो मेरे साथ के फ्रेंड्स थे यह जो सीनियर्स थे उनका फंडा maximum students का same था वो यह कि वो जॉब अपलाई करते थे उन्होंने देखा कि कंपनी सही है, salary package सही है और वो job को join कर लेते थे उन्हें फरक नहीं पढ़ता था कि वो किस field में उन्हें work मिल रहा है maximum maximum ऐसे ही follow करते थे, यहां पर मुझे एक चीज तो realize होगे कि यह strategy मुझे follow नहीं करनी है, क्योंकि मैं ऐसे decide नहीं कर सकता हूँ कि बस salary मिल रही है तो इसलिए मैं उस job को accept कर लूँ मेरा purpose था कि हाँ मैं पहले define करूँ कि मेरा interest कहाँ पर है, मैं किस तरह की job और किस location पर और क्या profile में work करना चाहता हूँ उसके बाद ही then मैं उस job के लिए accept करूँगा या apply करूँगा तो यह strategy मेरे लिए बहुत helpful हुई क्योंकि मुझे, मेरा जो purpose था वो short term नहीं था क्योंकि आप क्या होगा, एक high salary के लिए आपने कोई job मिल रही थी, आपने ले ली वो profile हो सकता है long term में आपके लिए beneficial नहीं या तो आपका उसमें interest ना बन रहो या long term में उसमें salary growth उतनी ज़्यादा ना हो तो यहाँ पर आपके साथ challenge आ सकते है तो वो सारी strategy और study research वो आपको पहले ही कर लेनी चाहिए तो मैंने find out किया कि secondly क्या, कि competition ना market में काफी ज़्यादा है मतलब अगर as a CA भी हम देखते है ना तो वहाँ पर क्या है अगर देखो ऐसे ही छोटी company में या normal कोई भी job आप apply करने के achieve करने के लिए ready हो तो that's a different thing फिर इतनी problem उस टाइम पर नहीं थी at least but problem कब है कि आप क्या defined है कि मुझे इस तरह की company में इस profile में ही work करना है तो तब आपके लिए एक challenge हो जाता है क्यों कि अब आप हर job के लिए apply नहीं कर रहे हो आपने पहले ही define कर दिया कि मुझे ना कुछ limited job में से ही किसी job को select करना है तो यहाँ पर आपके पास competition increase हो जाता है अब purpose था कि जहाँ पर competition जादा है उसमें selection होगा तो कैसे होगा यह एक बहुत बड़ी बात होती थी तो उसके लिए मुझे realize होगा कि unique होना ना बहुत important है और वैसे भी ना मतलब अगर हम मुझे personally जानते भी होंगे तो आपको एक चीज़ का पता होगा कि मेरी कोशी शमीशा रहती है और starting से कि कुछ ना कुछ ना कुछ ना कुछ unique करता रहूँ तो अगर आप courses में भी देखेंगे या किसी भी तरीके से जो मैं पढ़ाता हूँ taxation का accounting का तो वहाँ पे बिना uniqueness समीशा रहेगी कि जो बाकी सब नहीं कर रहे है ना all over India वो सारी चीज़े आपको मतलब वो करने का मेरा मन सबस्यादा करता है जैसे courses के अंदर earning oriented part सबस्यादा मैंने include कि earn कैसे करना है बाकी सब क्या पढ़ा रहे है कि taxation क्या होता है accounting क्या होता है वो सब पढ़ा रहे हैं बट उससे earn कैसे करना है वो कोई नहीं सीखा रहे है तो यहाँ पर एक uniqueness वहाँ पर रखे एक चोटा example था तो इसी तरीके से उस time पर मैंने सोचा कि जो भी मैं job apply कर रहा हूँ वहाँ पर उसमें ऐसा क्या कर सकता हूँ कि जो मेरी profile को ना unique बना दे और सामने वाली company मुझे select करे in comparison to other CS अब क्योंकि देखो ना वहाँ पर तो CAE apply कर रहे है जिस post पर मैं कर रहा हूँ तो मतलब अगर एक post पर thousand लोग apply कर रहे हैं तो thousand के thousand CAE ही है उन्होंने भी वही syllabus पढ़ा है जो मैंने study किया सिर्फ marks में थोड़ा फरग हो सकता है बढ़ इतना जादा variation नहीं होता है तब भी और उसके base पे सिर्फ selection होना challenging है आपको ना कुछ unique बनना पड़ेगा तब ही company आपको select करेगी आपको preference देगी तो मैंने क्या किया सबसे पहले one week सिर्फ किस चीच में invest किया अपने cv को prepare करने में सिर्फ कैसे मैं अपने cv को बहुत strong बना सकता हूँ क्योंकि मैं हमेशा कहता हूँ कि cv न जो आपका resume होता है वो सिर्फ एक paper नहीं है जिसमें आपने कुछ भी अपनी educations वेगरा लिग दी नहीं यह first contact है आपका और employer के या company के बीच में मतलब company तब तक आपको personally नहीं जानती है उन्होंने आपसे बात नहीं करी है आपकी knowledge क्या है उनको नहीं पता है सिर्फ यह resume ही है जिसके base पे evaluate कर पाएंगे कि हाँ आप कुछ शायद unique है बाकी सबसे different है तो मैंने बहुत अच्छे से बहुत detail में सीखा कोई course नहीं किया कुछ नहीं किया था उस time पे but मैंने बहुत अच्छे से detail में सीखा कि कैसे इस चीज को create कि जासकते फिर हाँ जब मैंने पढ़ाना शुरू करा मुझे लगा कि students को requirement then मैंने course create कर दे ताकि students को one week ना देना पड़े वो 2-3 दिन में उस चीज को आराम से सीखा है तो वहाँ पर मैंने सारी चीजों को बहुत सारी चीजों को implement करा वो एक separate topic हो जाएगा again मैं कहूंगा अगर आपको चाहिए उसके उपर वीडियो तो आप comment करना मैं फिर उस पर भी कोशिश करूँ आपके लिए वीडियो प्रेपर करने का बट शॉट में फिर भी बताऊं तो उस टाइम पर नॉर्मल सीवी ही यूज करते थे आज भी maximum students नॉर्मल ही करते हैं कि एक simple track stage जिसमें कोई modern look नी है कोई design नी है बट फिर भी modern look बहुत common हो गया है design वाले cv अब बनाने लगें बट उस टाइम पर जहां पर भी मैंने apply किया था hardly मैंने 2-3 cv देखे जिनों ने थोड़ा modern look दिया था otherwise सब plain cv use करते थे then I tried to use the modern look तो modern look से क्या हुआ एक distinction create हुई कि हाँ मेरा cv अभी कैसा है different है plus मैंने single page पे रखा उसको multiple pages पे नहीं रगेट किया जब मैं physical copy लेकी जाता था normally students क्या करते थे normal page पे print out लेते थे black and white print out लिया मैं colored print out प्रिंट करता था और hard paper पे जो certificate paper होता थे heavy paper 170 gsm I think तो उस पे print करता था उसके कारण क्या होता था सामने जैसे ही मान के चलिए कोई HR है HR के पास लेट से उस रहें पर 20 cv है तो बाकी सब के cv कैसे वो normal paper है जैसे copy का paper notebook का paper होता है आपका वैसा है मेरा जो paper है वो strong है hard paper है तो वो हमेशा उनकी holding में भी न वो हमेशा कैसा एक अलगी grip बनाता था एक अलग पता चलता था कि हाँ यह cv बाकी से अलग है कहीं न कहीं कहीं न कहीं यह mind में trick कर रहा है कि हाँ यह कुछ uniqueness आ रही है और फिर उनको भी लगेगा इन्होंने premiumness फिल होगी तो अपनी आपी mind में ना चाहते भी एक image create होगी कि हाँ कहीं न कहीं जो candidate एक से मैं apply कर रहा हूँ तो मेरी skills यह मेरे बारे में कुछ premiumness है तो उस चीज़ को मैं वहाँ पर focus करता था और जो मैं email भी लिखता था email भी बहुत unique draft करता था जब subject लिखता था सब्जेक्ट को भी unique रखता था customized रखता था और जो email हम लिखते है न normal students क्या करेंगे email भी लिखेंगे resume अपना attach करेंगो लिखेंगे कि please find attachment यह सब sir मेरा resume है आप इसको एक बार देख लीजी इतना लिख लेगे मैं वहाँ पर पूरा design बनाके उसको professional design बास आ रही है कि वह thousand email open कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे तो open करना अपने अपने पैलेट आसके तो सब्जेक्ट कैसा लिख रहे हो आपने profile photo कैसी लगाई है अपनी email पर अपना name कैसा mention किया वह बहुत attention grab करता है फिर उसके बाद आपकी email इतनी attractive होनी चाहिए कि person आपकी cv download करेंगे नहीं chances बहुत rare है फिर उसके बाद cv ऐसा design होने चाहिए कि वह मजबूर हो जाए कि हाँ इसको एक बाद मैं थोड़ा detail में read करूं तो इस चीजों का आपके उपर impact पड़ता है फिर ना अब अपने आपको मैंने क्या बताया कि differentiate करना मेरे लिए एक purpose था कि मैं अपने आपको कैसे differentiate करूं क्योंकि बाकि जितने thousand या जो भी hundred five hundred thousand जो भी लोग apply कर रहे हैं तो वो भी CA है मैं भी CA हूँ उनके पास भी same knowledge है मेरे पास भी same knowledge है तो मैं अपने आपको कैसे differentiate create करूं मेरा interest था technology में वो starting से रहा है मैंने बहुत सारी चीज़े उस पर करता रहता था तो अपना focus मैंने उसी के उपर draft किया cv में भी हर जगा मैंने अपनी technology को दिखाया showcase किया तो उसमें मैंने दिखाया कि हाँ मेरे को technology की knowledge है आने वाला टाइम चाहे accounting में है चाहे किसी भी चीज में technology का है और कैसे accounting में जो भी हमारा technical ये accounting CA से related work है technology का use मैं कैसे कैसे better तरीके से कर रहा हूँ ये सारी चीज़े भी मैंने अपने cv में mention करी और interview में भी मैंने इस चीज़ पर focus किया प्लस मैंने किस चीज़ पर focus किया कि मैं ये showcase कि हाँ interested हूँ नए नई challenges के लिए और नए नए चीज़े सीखने के लिए तो सामने वाले person को डियलाइज हुआ कि ऑके बागी जो thousand कर पाएगा और सीखने के लिए interested है energetic है तो consider किया वहाँ पर और इसके अलावा हाँ एक point ओड था normally क्या करते हैं जो students होते हैं एक जो portal पर register किया नोक्री.com पर बस वहाँ पर apply कर रहे हैं मैंने multiple portals पर apply किया था क्योंकि मेरा target था कि selected companies में ही apply करना या कुछ particular field में ही apply करना अब जरूर ही नहीं है कि वह सब नोक्री.com पर तो मैंने multiple platforms पर उसके लिए register किया LinkedIn पर अपना बहुत focus create किया और 100% sure नहीं हो बट I think जो job मिली थी वो LinkedIn के through ही मुझे तो इस तरह के से multiple किया और company जो थी जहाँ मुझे लगता था पता नहीं याद रहेगा नहीं रहेगा तो मैं कहूंगा कि एक बार दुबारा सुनके इसको note down कर लो इनको follow करो आपको बहुत जल्दी बहुत अच्छी job जरूर मिलेगी ठीक है फिर भी आपको कोई doubt होनो तो आप comment करना बागी बहुत सारी वीडियो से इससे related आने वाली है और already uploaded भी है तो आप एक बार चैनल पर देख लेना आपको बहुत सारे content इससे related मिल जाएगा ठीक है चलिए बाई बाई